दोस्तों यदि आप भी मेरी तरह एक creator हैं और YouTube पर वीडियो बनाते हैं चाहे वो किसी भी topic की बनाते होंगे लेकिन वीडियो को थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए आपको हमेशा उनमे music लगाना पड़ता है, sound effect लगाने पड़ते हैं और आप हमेशा यही डूंडते रह अगर आप उसको सही से use करना सीख जाते हैं तो आप बहुत अच्छे-च्छे sound effect वहां से ले सकते हैं, copyright free music ले सकते हैं और आपको कोई copyright claim भी नहीं आएगा, जो भी settings है, सारी complete मैं आज के tutorial में आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को complete देखिए, बहुत ज़्यादा knowledge आ यह आप चाहें तो laptop से भी कर सकते हैं और mobile से भी कर सकते हैं, अगर आपको mobile से एक काम करना है, तो आपको google chrome की app use करनी पड़ेगी, desktop version में सब कुछ ऐसा ही दिखाई देगा, अब यह एक मेरा dummy channel है, ty team, इस पर कोई भी video upload नहीं है, आपको इन सब चीजों से कोई मतलब नहीं आपको यहाँ manage video के अंदर जाकर click कर देना है, एक नया page खुल जाएगा, आप क्या करना है, हमको side में आना है, left side में आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमको audio library का option मिलता है, इस पर आपको click कर देना है, जैसे आप click करेंगे, यह audio library आपके सामने आ जाएगी, दोस्तों यहाँ हमें कुछ चीजे समझने किये, जैसे यहाँ पर देखे, free music का section है, और यहाँ पर side में sound effect का section, free music आपको यह मिल रहा है, और sound effect यहाँ पर इस तरह से मिल जाएगा, एक दो चीजे और समझ लीजिए, यहाँ पर एक चीज और है, search for filter library, तो इस तीन line पर हमें click करना है, यहाँ से, category के हिसाब से, और duration के हिसाब से, तो यहाँ पर जो भी चाहें, वैसे आप कर सकते हैं, search, मैं category के हिसाब से आपको दिखाता हूँ, तो यह category है, अलग-अलग तरीके की, माल लीजे मुझे animals की sound effect चाहिए, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर नीचे है apply का option, औ यहाँ पर क्लिक किया, और यहाँ पर मुझे इस तरह के option मिल गए, अब यहाँ पर देखिए, सारी चीज़े आपको clear कर देता हूँ, यहाँ पर प्ले करके भी देख पाएंगे इसको, और इसके लावा या की duration देख पाएंगे, कि भाई आप 5 second का ही है, इसके लावा यह animals क है, और डाउनलोड आप यहाँ पर कर पाएंगे, तो दोस्तों यहाँ पर animals category के sound आगे हैं, अभी हम कुछ sound सुनके देखते हैं, यहाँ पर मालीजे मैं यह वाला sound सुनके दिखाता हूँ आप, तो यह वाला sound मालीजे हमें किसी वीडियो में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, सामने देखी, यहाँ पर download का option है, आप चाहें तो इस पर यहाँ पर click करेंगे, जैसे click करेंगे, यहाँ पर देखे, side में यह download हो गया है, इसको आप अपनी वीडियो में use कर सकते हैं, आपको copyright claim नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर एक चीज और भी ध्यान रखने हैं, और वो ध्यान रखने हैं आपको, एक है attribution not required, और एक है attribution required, attribution not required जो है, उसका मतलब यह है कि आपको किसी भी तरह का कोई credit नहीं देना है, सीधा download कीजिए, music को use कर लीजिए, और attribution required में आपको attribute करना पड़ेगा, यहाँ पर यहाँ आप लाइसे चेक कर सकते हैं, तो YouTube का symbol बना आ जाएगा, मतलब आप जो music है, इनको use कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको किसी तरह का कोई credit नहीं देना है, तो पहले सुनते हैं कोई, यह मैंने सुना, मुझे पसंद आया, और मैं सीधा यहाँ पे जो download का option है, बस इस पर ही click कर दूँगा, और यहाँ देके नीचे भी कर सकते हैं, यह देखिए, next कर दीजे, इस तरह से आ जाएंगे, अब यहाँ पे मान लीजे, हमें attribution required वाला चाहिए, तो इसको हम cross करेंगे, और यहाँ पे search करेंगे, attribution required, इस पर click करेंगे, और यह हमारे attribution required आ जाएंगे, अब देखिए, मैं आपको चीबता दू, सुनना है, तो यह वाला music मैं यह से सुन सकता हूँ, वो आप सी की गए, सारी चीज, मैं आपको बताता हूँ, create कैसे देना है, तो यहाँ पर आप click करेंगे, CC पे, और यहाँ पर view details, आप देख सकते हैं, view details का एक option आ रहा है, इस पर आप click कर देंगे, चलिए मैं आपको दि copied हो गया है, और मैं अपने वीडियो के description में इसको add कर दूँगा, तो मुझे copyright strike नहीं आएगा, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सब को सीख गए होंगे, YouTube की audio library के बारे में, सारी settings के बारे में, क्या क्या हमें करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, अगर वीडियो पसं इंड़िय।